हाई गाईज वेलकम तो मैं चैनल इसी निडिंग क्लासेज तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी लोग अच्छी होंगे स्वस्त होंगे तो देखे फ्रेंड्स एक बनाना फ्रूट लेकर आई हूँ आपके लिए मुझे काफी सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे कि फ्रूट बनाना बताऊं बच्चों के लिए काफी सारे प्रोजेक्ट में जरूरत होती है या फिर हम अपने घर में डेकोरेट कर सकते हैं इसको डाइन अब तक नहीं देखा तो इस वीडियो के आप अंड में देख सकते हैं कि हम मैंगो किस तरह से बना सकते हैं या उसा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि मैंगो मैंने किस तरह से बताया है और आज मैं आपके लिए बनाना लेकर आई हूँ करोशिया होग यूज किया है और फोर्क लाइब बूल मैंने यूज किया है तो तीन कलर में मैंने से बनाया है जो कि कॉमन कलर होते हैं बनाना के तो चलिए फिसका देखते हैं किस तरह से बनाना इसका वीडियो इस बनाना को बनाने के लिए मैंने आप यह तीन कलर यूज की हैं ग्रीन ब्राउन और यलू ठीक है तो सबसे पहले हम यहां पर ब्राउन कलर से वर्ट करेंगे इस तरह से एक मैजिक रिंग बनाएंगे हम ठीक है मैजिक रिंग बनाने के बाद एक चेन ले लेंगे और सेम इसी में हम सिंगल कुर्सिया बनाएंगे देखिए देखिए 1, 2, 3, टोटल 8 सिंगल कुर्सिया बनाएंगे अब देखिए यहां पर मैंने टोटल 8 सिंगल कुर्सिया बना लिए इस धागे को मैं यह खीच दूँगे इस तरह से और यहां पर यह सिलिप स्टिश से जॉइंट कर दूँगे और इस धागे को मैं कट कर दूँगे अब हम यहां पर ग्रीन कलर से बनाएंगे तो कहीं भी किसी भी जगह पर हम ग्रीन कलर मैं बताती हूं आपको यह देखिए साइट से किसी भी जगह पर हम यह ग्रीन कलर ले लेंगे और तीन चेंज बना लेंगे वन टू थ्री ठीक है अब जो हमने आठ सिंगल क्रोसिया बनाई है उन सभी के उपर हम आठ डवल क्रोसिया बना लेंगे अब यह जो तीन चेंज मैंने बनाई है उसको हम एक डवल क्रोसिया में काउंट करेंगे तो देखें यहां पर यह दो डवल क्रोसिया हो गए मारे पास थीक है अब नेक्स चेंज मैंसे बनाएंगे तीन ठीक है चार पांच अब देखें आठ डवल क्रोसिया बनाने के बाद मैं यहां पर इसको थर्ड वाली चेंज में इसे जॉइंट कर दूँगे देखें इस तरह से इसको सीधा कर लेंगे ठीक है अब एक राउंड हमारा हो गया अब हम भी उनको नहीं कट करेंगे फिर से यहां पर हम तीन चेंज लेंगे वन टू थ्री स्वारी तीन चैंज नहीं लेंगे अब देखे यहां पे यह जो डबल क्रोशिया देख रहा है जहां पे यह हमने लिया है यह वाला यहां पे हमें फ्रंट डबल क्रोशिया बनाना है फ्रंट पोश्ट वाला यह देखे इस तरह से देखिए बन अब नेक्स्ट में हमें नेक्स्ट जो ड niemand कुरल नहीं है इस में बैक पोस्ट डौल क्रोश्य बनाना देखिए इससारे से थीके अब नेक्स्ट हमें यहां पर फ्रंट पोस्ट बनाना है फिर हमें बैक पोस्ट बनाना है अब बैक पोस्ट बनाना है फ्रेंट पोस्ट बैक पोस्ट यह दिखी यहाँ पर हमने फ्रेंट पोस्ट बनाया इसको हम यहाँ पर सिलिपिस्ट से जॉइंट कर देंगे तो देखी यह हमारा इस तरह से आगया अब ही हम एक रो और बनाएंगे सेम ठीक है तो जो फ्रेंट पोस्ट है वहाँ पर हम फ्रेंट पोस्ट बनाएंगे और जो बैक पोस्ट है वहाँ पे हम बैक पोस्ट बनाएंगे देखिए फ्रंट पोस्ट हमने लिया था यहाँ पे बन अब जो सेकंड हमने बैक पोस्ट लिया था यहाँ पे हम बैक पोस्ट बनाएंगे और फ्रंट पोस्ट पे फ्रंट पोस्ट बनाएंगे ये देखें इसी तरह से पूरे राउंड को कम्प्लेट करेंगे देखें इस तरह से राउंड कम्प्लेट हो गया मेरा थर्ड वाला आप इसे यहाँ पे हम जॉइंट कर देंगे और उनको हम कट कर देंगे तो देखिए इस तरह से यह चौकोर बनके आ गया हमारे पास धागे को अंदर कर देंगे और जो हमने बैक पोस्ट बनाए है यहां पर हम येलो कलर वाला धागा जॉइंट करेंगे देखिए ये बैक पोस्ट है येलो कलर यूज करेंगे इस पर हम नॉर्मल ये जो बैक पोस्ट हमने बनाया था यहां पर देखिए इस पर नॉर्मल ही हम पहले तो टाइ कर देंगे इसको तीन चेंज वन टू थ्री ठीक है अब जस्ट बगल वाले में हम एक डबल क्रोस्ट बनाएंगे इस तरह से और जो फ्रंट पोस्ट हमने बनाया था उसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे ठीक है यह फ्रंट पोस्ट है इसको हम फ्रंट पोस्ट ही बनाएंगे इस तरह से ठीक है अब देखिए यहां पर यह चेन है इस पर हम डबल क्रोशिय बनाएंगे एक फिर अगली वाली चेन पर डबल क्रोशिय बनाएंगे दो डबल क्रोशिय फ्रंट पोस्ट और जब आप यह जो chain है, double crochet, double crochet, अब आया यह, front post, again, double crochet, double crochet, front post, अब देखिए, यहां पे से हम, तीसरी chain में, joint कर देगे, तो देखिए, yellow color सी है, हमारी first row complete हो गई है, ठीक है, अब बस हमें इसी तरह से बनाते जाना है, और हर रो में एक एक फंदा बढ़ाते जाना है, तब तक की, तब तक बढ़ाना है, जब तक हमारे पास यह बीच में, पांच फंदेना हो जाए, ठीक है, पांच double crochet होना हो जाए तब तक, देखिए, तीन chain, one, two, three, इसको मैं हटा देती हूँ, यह focus नहीं करने दे रहा है, अब देखिए, यहाँ पर, यह जो chain है, इसके just बगल में, इसमें एक double crochet बनाएंगे, इस बार हमारे पास, first row में हमारे पास यह दो double crochet थे, अब हमारे पास यह तीन double crochet होंगे, यह देखिए, यह तीन double crochet हो गए, अब यह front post है, front post का हरवार front post की तरह ही लेंगे, यह देखिए, again देखिए, यहाँ पर, one, next, two, next, three, ठीक है, अब यह देखिए, यहाँ पर, double crochet, अब देखिए, यहाँ पर, one, next में, two, फिर यह next, three, अब यह front post है, इसको front post ले लेंगे, again देखिए, one, two, three, front post, इस रो में हमारे पास, three double crochet हो है, one, two, three, यह देखिए, थर्ड वाली chain में से, joint कर देखिए, slip stitch से, अब फिर से three chains, one, two, three, अब हमारे पास, इसको front post बनाएंगे, again देखिए, one, one, two, three, four, अब यह देखिए, front post है, इसको front post लेंगे, देखिए, थर्ड वाली chain में हम इसे joint कर देखिए, one, two, three, अब हमारे पास इस रो में पांच double crochet होंगे, two, three, four, five, front post को front post बनाएंगे, अब देखिए, यहां से, one, two, three, four, five, front post, इसी तरह से full around complete करेंगे, अब यह देखिए, front post बना लेंगे, इसके बाद, four, ठीक है, अब यह अमारे पास पांच-पांच double crochet आगे बीच में, अब सेम इसी तरह से अब हम बनाते हो जाएंगे, अब इस रो में देखिए, कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे, one, two, three, अब देखिए, यहाँ पर, two, three, four, और five, ठीक है, अब यह हम front post बना लेंगे, यहाँ पर हम फंदा नहीं लेंगे, यह देखिए, अगे देखिए, यहाँ पर, one, two, three, four, five, ठीक है, front post बना लेंगे, अब यह, हम सेम इसी तरह से बनाती हुए जाएंगे, और ऐसे total यहाँ से लेके, करीबन बारा राउंड कम्प्लीट कर लेंगे, वन, two, three, four, five, पांच राउंड हो गए, यानि कि यह जो मैं लाइन बना रही हूँ, पांच भी लाइन, सेम ऐसी ही, मैं छे लाइन और बना लूँगी, ठीक है, तो, one, two, three, four, five, sorry, और इस साथ लाइन और बना लूँगी, यह वाली, तो मैं इसको कम्प्लीट करूँगी, फिर बताऊंगे, यह देखिए, राउंड मेरा कम्प्लीट हो गया है, इसको मैंने यह आपर जॉइंट कर दिया, अब यह जो राउंड मैंने बनाया, सेम ऐसे ही बनाऊंगी, one, two, three, four, five, यानि कि five double crochet, एक front post, five double crochet, एक front post से, मैं करीवन, one, two, three, four, five, round यह हो गए है, अब total मैं seven rounds और बना लूँगी, ठीक है, सेम यह जो राउंड निकाला है, पाँच वह सेम ऐसे ही, तो अभी देखिए, आप यह मेरी जो 12 lines है, वो मैंने complete कर लिए है, बनाके, देखिए, हर बार मैंने, two, four, five, five double crochet, एक front post किया है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ठीक है, अब इसे third वाली chain में मैं joint करूंगी, यह देखिए, अब देखिए करेंगे, क्या तीन chains लेंगे, one, two, three, जिस तरह से अभी हम बढ़ाती हुए गए गए थे, उस तरह से अब हमें घटाती हुए जाएंगे, ठीक है, जैसे हमने यहां पर नीचे एक फंदा बढ़ाया था, पाँच फंदे तक, अब हम घटाएंगे, देखिए, एक double crochet हो गया, अब 4 लेंगे, दो double crochet, तीन double crochet, अब जो फोर्थ वाला double crochet लेंगे, हम देखो इस तरह से लेंगे, one, इसको अब नहीं निकालेंगे, फिर स अब, फ्रेंट वोस्ट, अगें दिखे, वन, टू, थ्री, फोर, इस तरह से लेंगे, अगें, इस तरह से लेंगे, ये रेखे, ठीक है, फ्रेंट वोस्ट उठाएंगे, अगें, इसी तरह से हम, पूरी लाइन रिपीट करेंगे, वन, टू, थ्री, फोर देखे, वन, ये देखे, दौनों को एक साथ, दिखे, इस तरह से लास्ट में, प्रंट पोस्ट ले लेंगे, राउंड कम्प्लिट करेंगे, थर्ड वाली चिन में जॉइंट कर दिएगे, अब देखे जिस तरह से इस वाली रो में हमने चार डवल क्रोश्य लिए हैं अब नेक्स्ट रो में हम तीन डवल क्रोश्य लेंगे वन टू थ्री दो हो गए यह थर्ड हो गया ठीक है फ्रंट पोस्ट लेंगे अब देखे वन ले दिल लेने हैं तो देखे इस तरह से एक बार निकालेंगे फिर से एक बार निकालेंगे और तीनों को एक साथ निकाल देखे इस तरह से वन टू थ्री ठीक है पुरे पosse है पूरा आइन क 카 mention कर लिए कोज़ेंगे 15 लाइन निकश्ट कर लिए अब हम 2 क्रोश्या लिए। 1und2 ठीक है अब फ्रंट पोस्ट उठाएंगे अब फूरी लाइन बें यह He i kai करेंगे 2 क्रोश्या लिए यह He i an यह देखे इसके बाद फिर एकड़बल क्रोशिया लेंगे और एक फ्रेंट पोस्ट अब दिखिए यहां पे हम आगए दो ड़बल क्रोशिया फ्रेंट पोस्ट लेके लास्ट में आगए इसे हम यहां पे जॉइंट करेंगे इस लिपस्टिश से ठीक है अब इसको थोड़ा सा लमा खीज देंगे धागी को अब दीखिए हमारे पास इतना सा रह गया होल थी कितनी डबल क्रोशिय रह गए हमारे पास यहां देखते हैं दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा टोटल बारा फ्रेंट पोस्ट को मिलाके डबल क्रोशिय हमारे पास रह गए अब हम इसमें कॉटन फिल करेंगे उससे पहले देखे क्या करेंगे इस तरह से कोई हमें एक लकडी या कुछ भी ऐसा हार्ड प्लास्टिक टाइप का कुछ ऐसा ले लेना है जिससे कि ये थोड़ा सा हर्ड और थोड़ी सी गुलाई में हो ये देखे क्योंकि मैंने इसमें भी फसाई हुई एक लकडी इससे ये बनाना का सेव आया है ठीक है इस तरह से हम ले लेंगे कोई भी देखे ये किये है इस तरह की टो इसको हम इसके अन्दर डालेंगे अब इसके बाद हम इसमे कौटन भर देगे जितने भी बढ़ी यह उसे हम कट कर देगे अब इसके बाद हम कौटन फसाई नेंगे कोई भी कॉटन या फिर कोई भी कतरन कपड़े की कुछ भी हो आप वो यूज कर सकता है इस तरह से मैं इसमें फिल कर लूँगी तो यह देखे मैं इस तरह से में कॉटन फिल कर लिए ज्यादा कॉटन फिल नहीं करनी है थोड़ी सी करनी है जिसके इसका हम सेप दे सकें अच्छे से अब देखिए करना क्या है आगे अब जहां पर हमने यह दो दो डबल ग्रोशिया लिए अब हम बीच में एक यह देखिए यहां पर वन यहां पर एक डबल ग्रोशिया बनाएंगे सॉरी एक डबल ग्रोशिया बनाएंगे अब हम यहां पर कलर चेंज करेंगे ठीक है तो अब यहां पर यह ब्राउन कलर यूज करूंगे एक चेंज बना लेंगे पीले वाले दागे को खीच देंगे अब देखिए जितने हमने यहां पर डबल क्रोशिया लिए सभी डबल क्रोशिया में अब हम सिंगल स्टिज बनाएंगे यह देखिए इस तरह से थोड़ा सा मुसकिल हो रहा है यह देखे इस तरह से अब ठीक है 12 डबल कुरूशिया है हमारे पास फ्रंट पोस्ट मिला के सभी में हम डबल सिंगल कुरूशिया बना लेंगे ठीक है और यलो वाले धागे को कट कर देंगे देखे हर चेन में से मैं एक सिंगल कुरूशिया बना लूँगी इस तरह से हर चेन में से यह देखे इस तरह से बना लिया हमने अब यहां वे थोड़ा साम कॉटन और फिल करते हुए जाएंगे देखे इस तरह से इसको हम जहां आपने पहला वाला सिंगल कुरूशिया बनाया था उसमें सिल्पिस्तों से जॉइंट कर देंगे अब देखे अब हम यहां पे फिर से घटाएंगे एक चेन ले लेंगे अब देखे इस तरह से सिंगल कुरूशिया बनाएंगे बन इस तरह से देखे एक बार निकालेंगे अगेन हम यहां से लेंगे तीनों को एक साथ निकालेंगे यह देखें एक बार और सुरी अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो मुझे कमेंट करके बताएं मैं और भी आपके लिए फ्रूट्स लेके आऊँगी इस तरह से यह देखें एक बार और हम इसमें करेंगे बस इसके बाद अब हम कट कर देंगे अब देखें इस तरह से सुई ले लेंगे इसमें धागा डालके इस तरह से हमसे टाइट कर देंगे कर देंगे इसमेंगे इसमें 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 तो दिखे इस तरह से हमारा ये बनाना बन के जो है कि इस तरह से हम इसको बनाना की सीफ दे देंगे तो दिखे एक मेन आप थोड़ा सा बड़े साइज में बनाया है तो इस तरह से अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आये हो तो मेरे इन वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा अगर आप और भी कोई फूट देखना चाहते हैं तो मुझे कॉमेंट करके बताएगा तो मैं वो भी आपके लिए लेकर आँगी और वीडियो पसंदाए लाइक कीज़ेगा चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीज़ेगा बैल बटन प्रेस कर दीज़ेगा जिसे के मेरे आने वाले वीडियो आपको समय से सबसे पहले मिल जाए मुझे कॉमेंट करके बताएगा कि आपको आज की वीडियो ये कैसी लगी मेरी देखे इस तरह से हम सेप दे देंगे आपको आज की मेरी ये वीडियो कैसे लगी कॉमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए फिन मिलती किसी नेक्स्ट वीडियो में और हाँ गाईज मेरा एक व्लागिंग चैनल है अगर आप मेरी परसनल लाइफ के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे व्लागिंग चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मि देगा चलिए पर मिलती किसी नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू